नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, हर कोई व्यक्ति अपने जीवन में कामयाब होने के लिए, धनवान होने के लिए, अपने जीवन में खुशियां पाने के लिए बहुत कड़ी परिश्रम और मेहनत करने के बाद अपने जीवन में जब खुशियां ले भी आता है तो उसको कुछ लोग होते हैं जो कि आपकी खुशियों से जलते हैं, आपकी बर्बादी देखना चाहते हैं, जिन्हें हम शत्रु कहते हैं। कई बार शत्रु बहुत ही ज्यादा बलशाली होता है, प्रचंड होता है, जिसका हम चाह करके भी कुछ बिगाड़ नहीं पाते हैं, लेकिन अपने मन ही मन हम हमेशा सोचते रहते हैं कि काश ये शत्रु हमें परेशान करना बंद कर दे, काश ये शत्रु हमारे रास्ते से हट जाए, ताकि हम अपने जीवन में खुशियां के साथ जी सकें, अपने परिवार के साथ सदा खुश रह सकें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए ऐसा ही एक उपाय लेकर के आए हैं। शीशी में पानी भरकर रख दें, इधर दुश्मन तबाह हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये एक उपाय इतना बलशाली, प्रचंड और महाभयानक उपाय है जिसे करने के बाद दुश्मन आपके बिगाड़ने के बारे में सोचना तो दूर, अपने आप के बारे में भी कुछ नहीं सोच पाएगा। दुश्मन को अगर आप पूरी तरह से बर्बाद करना चाहते हैं तभी आप इस उपाय को करें। आप चाहते हैं कि दुश्मन आपके रास्ते से पूरी तरह हट जाए, आपकी कामयाबी में रास्ते में रोड़ा ना बने, आप किसी भी प्रकार का आपको दुश्मन हो, आप उस दुश्मन को अपने रास्ते से बिल्कुल हटा सकते हैं, अपने घुटने टेकने पर आप उसे मजबूर कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको केवल दो चीजों की आवश्यकता होगी दोस्तों। दोस्तों, पहली चीज तो है एक कांच की शीशी, यानी कि छोटी सी एक कांच की बोतल जो आपको कहीं भी दवाई की शीशी हो या कुछ भी हो, बाजार में आपको सब बड़े आराम से मिल जाएगी। बस आपको ध्यान रखना है कि आपको कांच की शीशी लेकर आनी है, लेकिन ढक्कन वाली। जी हाँ दोस्तों, अगर कांच की शीशी तेजाब की हो तो और भी उत्तम है, यानी कि तेजाब जो बाजार में मिलता है, जो कांच की शीशी में मिलता है, आप वो तेजाब ले आए, तेजाब को निकाल करके कहीं फेंक दें और उस शीशी को इस्तेमाल करें। अब आपको उस उपाय को करने के लिए क्या करना है कि आप अपने ही घर में रात्रि के समय जब पूरी तरह से अंधेरा हो जाए, उस समय दक्षिण दिशा की ओर मुख करके खड़े हो जाएं और इस शीशी में आप जो साफ पीने वाला पानी होता है वह पानी को भर करके रख लें। आपको शीशी को पूरी तरह से नहीं भरना है, बस आपको इतना ध्यान रखना है, लेकिन आधे से ज्यादा आपको इस शीशी को भर देना है, लेकिन पूरी तरह से नहीं भरना है। आपको शीशी थोड़ी खाली रहे ऐसा देखना है। उसके बाद आप अपने उल्टे हाथ में थोड़ा सा एक दो चुटकी नमक आप भर करके रख लें और भर के रखने के बाद अपने हाथ की मुट्ठी में दबा लें और फिर बोलें एक मंत्र, ओम नीरे अनुमे ओम शत्रु तिर स्वाहा।
दोस्तों, अगर आपको अपने शत्रु का नाम पता है तो आप जहां हमने शत्रु बोला था उस स्थान पर उस शत्रु का नाम बोल दीजिए। और अगर आपको शत्रु का नाम नहीं पता है तो आप बोले शत्रु। अगर आपको लगता है केवल एक ही शत्रु है तो शत्रु, और आपको लगता है कि आपके एक से ज्यादा शत्रु हैं, आप सबका नाम नहीं ले सकते हैं, चाहे आपको नाम पता है नहीं पता है, तो आप बोले सर्व शत्रु। एक बार हम आपको उच्चारण करके बता देते हैं। इस प्रकार से मंत्र बोला जाएगा सभी शत्रुओं को, अगर एक से ज्यादा शत्रु है तो। ओम नीरे अनुमे, ओम सर्व शत्रु तिर स्वाहा। दोस्तों, आपको इस मंत्र का उच्चारण केवल तीन बार करना है। तीन बार मंत्र का उच्चारण पूरा हो जाए, उसके बाद अपनी जिस मुट्ठी में आपने नमक रखा था उस पर आप मुट्ठी बंद किए हुए ही आप उस पर तीन बार फूंक मार दें, यानी कि इस मंत्र को उस पर तीन बार फूंक दें। एक बार मंत्र बोले, एक बार फूंक मार दें, दोबारा मंत्र बोले, दूसरी बार फूंक मार दें, और तीसरी बार मंत्र बोलने के बाद तीसरी फूंक मार दें, और उसके बाद आप इस नमक को इस शीशी में डाल दीजिए। दोस्तों, अब आपको यह इस बात का स्मरण भी अपने मन ही मन करना है कि जो भी आपका शत्रु है आप उसको कितने हद तक बर्बाद करना चाहते हैं, क्या बर्बादी आप उसकी करना चाहते हैं। आप केवल मन ही मन सोचते रहिए और ढक्कन उस शीशी का आप बंद कर दीजिए और उसे ले जा करके आपको कहीं भी गंदी जगह पर, गंदा पानी हो या फिर कोई गंदगी वाली जगह हो या कूड़ा करकट आदि फेंका जाता हो या कोई भी गंदा स्थान हो, वहां पर जाकर के या तो आपको शीशे को फेंक देना है या फिर आपको किसी चीज में उसे गाड़ देना है। जैसे कि गंदा पानी है तो आप पानी में फेंक दीजिए, कूड़ा करकट फेंकने का स्थान है तो वहां पर आप इसे किसी चीज से दबा दीजिए। बस दोस्तों, आपको इतना सा उपाय करना है और अपने घर वापस आ जाना है। कुछ ही समय में आपका शत्रु पूरी तरह शांत हो जाएगा और आपका कभी भी कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा और आप अपने जीवन में सदैव कामयाबी को हासिल करते रहेंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।